Hello friends, welcome back to my channel. मौसम मौसम का बदलना तो शुरू हो गया है और इस जब भी मौसम चेंज होते हैं तो उसका असर स्किन पे, हाथों पे, बालों पे देखने को मिलता है। जैसे हाथ का रूखापन शुरू हो जाता है, स्किन का फटना शुरू हो जाता है, बालों का झड़ना शुरू हो जाती है। तो इस तरह की दिक्कत मौसम चेंज होने पे देखने को मिलती है। तो बालों के झड़ने की जो दिक्कत है वो लगभग वैसे तो पूरे साल होती है, बट जब मौसम चेंज होता है तो फिर थोड़ा ये दिक्कत बढ़ जाती है। जैसे बालों में रूखेपन, फ्रीजीनेस या टूटने और गिरने से ज़्यादा ये प्रॉब्लम बढ़ जाती है। तो ऐसे में आज मैं आपके किचन में ही अवेलेबल Methi के दाने का यूज़ कर बालों को की ग्रोथ को कैसे ठीक करें, ये आज इस वीडियो में लेके आई हूँ। बालों को लंबा करना और घना बनाने के लिए Methi के दाने किस तरह हेल्पफुल हो सकते हैं और इसे कैसे यूज़ करना है, आज इस वीडियो में बात करेंगे। हाँ, बट आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन को क्लिक कर दें सो that आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। Methi के दानों को अगर बालों में लगाया जाए तो इससे बालों का झड़ना कम होता है। तो बालों पे Methi के दाने का यूज़ करने के लिए Methi के दानों को पहले भिगो दें एंड then next day आप इसका पेस्ट तैयार कर लें। और दो से तीन चम्मच Methi के दाने को भिगोना है, रात भर के लिए भिगो दें एंड नेक्स्ट डे आप जब आप इसे पीस कर पेस्ट बना लें और इस पेस्ट को सर पे की जड़ों पे लगाएं, बालों की जड़ों पे लगाएं और बीस मिनट तक के लिए छोड़ दें। बीस मिनट के बाद नॉर्मल पानी से, साफ़ पानी से बालों को वॉश कर लें। अगर आप इस Methi के पेस्ट को हफ्ते में दो बार लगाते हो तो इससे बालों का झड़ना बिल्कुल चला जाएगा। Methi के पेस्ट के अलावा Methi का तेल भी बालों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो Methi के तेल बनाने के लिए क्या करना है, जैसे एक कटोरी में नारियल का तेल लेना है और उसे थोड़ा गर्म कर लेना है। अब इस तेल में एक चम्मच Methi के दाने डाल दें और उसको पका लें। जब दाने अच्छी तरह पक जाए then आप इस तेल को ठंडा होने के लिए छोड़ दें। आँच से उतार लें, ठंडा होने के लिए छोड़ दें और इस तेल को एक बॉटल में भर करके रख दें। और इसी तेल से आपको बालों की मालिश करना है और मालिश करने के एक घंटे के बाद वॉश कर लें, बालों को वॉश कर लेना है। तो इस तेल से भी बालों की ग्रोथ बिल्कुल अच्छी हो जाती है। इसके अलावा अगर आप बालों में बहुत ज़्यादा dandruff है तो इसके लिए Methi का hairmask बना के यूज़ कीजिए। इसके लिए जस्ट वही Methi को भिगो देना है, नेक्स्ट डे से पीस लेना है। हाँ, अगर dandruff है बालों में तो उसे इसके लिए क्या करना है कि Methi के दानों को भिगो कर जो पीसा है आपने, उस पीसे हुए मेहंदी Methi का जो पेस्ट है उसमें नींबू का रस ऐड करना है। और नींबू का रस ऐड करने के बाद Methi के पेस्ट को अपने बालों की जड़ों पर, जड़ों से लेकर सिरे तक लगाना है और इसे आधा घंटा तक के लिए छोड़ देना है। तो इससे क्या होता है कि बालों की ग्रोथ तो अच्छी होती ही है और dandruff भी सर से हट जाता है और ड्राइनेस भी दूर हो जाती है और इसके अलावा hair growth बहुत अच्छी होने लगती है।
ओके फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे कुछ नए टिप्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।